Bihar board matric inter छात्रों के लिए काफ़ी खुशखबरी भरा न्यूज़ है। Bihar Board ने मैट्रिक और इंटर रिजल्ट की फाइनल तिथि घोषित कर दी है और तैयारियां रिजल्ट को लेकर के शुरू हो गई है। तो यहाँ पर आप न्यूज़ में विस्तार पूर्वक जानेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि संवाददाता Patna, Bihar board matric inter result final तिथि घोषित, जानिए कब आएंगे दसवीं और बारहवीं के नतीजे। बीस मार्च का न्यूज़ आज का न्यूज़ है और ये हिंदुस्तान न्यूज़ के अनुसार आप इस न्यूज़ को विस्तार पूर्वक जानेंगे। उससे पहले हम जान लेते हैं एक लेटर जो जारी किया गया है मैट्रिक कॉपी जांच को लेकर के। जैसा कि आप लोग पहले से जानते हैं कि मैट्रिक की जो कॉपी जांच है वह पाँच मार्च से लेकर के सत्रह मार्च तक होनी थी, लेकिन जांच सभी कॉपियों का नहीं हुआ, इसलिए अब बाईस मार्च तक बढ़ा दी गई है। ये ऑफिशियल लेटर जारी कर दिया है। चलिए इस न्यूज़ को हम विस्तार पूर्वक जान लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि Bihar board matric inter result की तैयारियां काफ़ी जोर शोर से शुरू हो रही है। इंटरमीडिएट कॉपी जांच खत्म हो चुकी है। यहाँ पर देख सकते हैं कि इंटर की जो कॉपी जांच है वो खत्म हो चुकी है। अब अंडर रेगुलेशन के तहत सभी छात्रों के मार्क का एक बार पुनः देखे जा रहे हैं। तो Bihar Board का जो रेगुलेशन है उसके तहत छात्रों का जो है मार्क उनको पुनः एक बार चेक किया जा रहा है। अब Bihar Board का जो रेगुलेशन है कि छात्रों को जो ग्रेस मार्क दिया जाता है, कोई कुछ मार्क से फर्स्ट डिवीज़न या सेकेंड डिवीज़न छूट रहा है, उनके तहत जो मार्क दिए जाते हैं इसी पर काम चल रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि छात्रों के मार्क का टेबुलेशन जारी है ताकि Bihar Board का जो रूल है उसके अनुसार सभी छात्रों को लाभ मिल सके। बुधवार को को बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने सभी जिलों के डीएम के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की थी और तैयारियों का जायजा लिया था। इंटर का मूल्यांकन कार्य समाप्त हो चुका है, लेकिन मैट्रिक का मूल्यांकन कार्य समाप्त नहीं हुआ है। मैट्रिक के मूल्यांकन कार्य को 22 मार्च तक आगे बढ़ाया गया है। पिछले वर्ष की भांति इस वर्ष भी Bihar Board मैट्रिक इंटर का रिजल्ट मार्च में ही जारी करेंगे। इससे पहले Bihar Board के अध्यक्ष का आधिकारिक बयान भी दिए थे कि मैट्रिक इंटर का रिजल्ट मार्च अप्रैल महीने में ही जारी किए जाएंगे और इस बार भी इंटर का रिजल्ट मार्च के अंतिम में जारी किए जाएंगे, यानी मार्च के अंतिम इकतीस मार्च तक जारी किए जाएंगे।
मैट्रिक के रिजल्ट अप्रैल के प्रथम सप्ताह में जारी किए जाएंगे। तो मैट्रिक का जो रिजल्ट है वो अप्रैल के प्रथम सप्ताह में जारी किए जाएंगे और इंटर का रिजल्ट मार्च के अंतिम में जारी किए जाएंगे। तो आप लोग जान ही लीजिए कि पिछले वर्ष हुआ था क्या कि किसी भी मीडिया को भी खबर नहीं थी और अचानक से इंटर का रिजल्ट जारी किया गया। तो इसी प्रकार से इस बार भी बोर्ड जो है सभी को सरप्राइज देने में लगे हुए हैं। अचानक से किसी भी दिन जारी हो सकता है इंटर का रिजल्ट। यहाँ पर आप न्यूज़ के अनुसार देख ही चुके हैं कि काफ़ी तैयारियां जो है काफ़ी ज़ोर शोर से शुरू हो रही है। अभी मार्क का जो है कि सभी का मार्क देखे जा रहे हैं, अंडर रेगुलेशन के तहत कम हो रहे हैं। यह कम होने के बाद सभी टॉपर्स को जो है वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा और उसके बाद रिजल्ट किसी भी दिन जारी हो सकते हैं। इस वीडियो को कम से कम 10 ग्रुप में अवश्य ही भेजें ताकि सभी छात्रों को जानकारी मिल सके। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।